भजन सहिता 119, 119 से 136 तक, तेरी चितनिया अनूप हैं, इस कारण मैं उन्हें अपने जी से लगाए हुए हूँ, तेरी बातों के खुलने से प्रकाश होता है, उससे बोले लोग समझ प्राप्त करते हैं, मैं मुह खोल कर हाफने लगा, क्योंकि मैं तेरी आग्याओं का प्य तब मैं तेरे उपदेशों को मानूंगा, अपने दास पर अपने मुख का प्रकाश चमका दे, और अपनी विधियां मुझे सिखा, मेरी आँखों से जल की धारा बहती रहती है, क्योंकि लोग तेरी व्यवस्था को नहीं मानते, सान्दे, इबरानियों 1, 1-14 तक, उसकी महिमा का प्रकाश और उसके तत्व की छाप है, और सब वस्थूओं को अपनी सामर्थे के वचन से संभालता है, वह पापों को धोकर उचे स्थानों पर महमहिमन के दाहिने जा बैठा, और स्वर्गदूतों से उतना ही उत्तम ठहरा, जितना उसने उनसे बड़े उसे दंडवत करें, और स्वर्गदूतों के विश्य में यह कहता है, वह अपने दूतों को पवन और अपने सेवकों को धधक्तियाग बनाता है, परंटु पुत्र के विश्य में कहता है, हे परमेश्वर, तेरा सिंघासन योगानु यूग रहेगा, तेरे राज्यका अधर्म से बैर रखा, इस कारण परमेश्वर, तेरे परमेश्वर ने तेरे साथियों से बढ़कर हर्शरूपी तेल से तेरा अभिशेक किया। क्या वे सबसेवा तहल करने वाली आत्माएं नहीं, जो उध्धार पाने वालों के लिए सेवा करने को भेजी जाती हैं। सा ठहराया है. हमारे सब शत्रूओं ने हम पर अपना अपना मुँ फैलाया है, भई और गढ़ा, उजाड और विनाश्वर, हम पर आ पड़े हैं, मेरी आँखों से मेरी प्रजा की पुत्री के विनाश्वर के कारण जलकी धाराएं बह रही हैं। मेरी आँख से लगातार आशू बहते रहेंगे, जब तक यहोवा स्वर्ग से मेरी और न देखे, अपनी नगरी की सबस्त्रियों का हाल देखने पर मेरा दू, खबरता है। जो व्यर्थ मेरे शत्रू बने हैं, उन्होंने निर्दैता से चड़िया के समान मेरा आहिर किया है, उन्होंने मुझे गढ़े मेरे जीवन का अंत करने के लिए मेरे उपर पत्थर लुड़का हैं, मेरे सिर पर से जलबह गया, मैंने कहा, मैं अब नाश हो गया। जो बदला उन्होंने मुझे से लिया, और जो कलपनाए मेरे विरुद्ध की, उन्हें भी तूने देखा है। बिला पगी चार एक से बाईस तक, सोना कैसे खोटा हो गया, अत्यंत खरा सोना कैसे बदल गया है। पवित्रस्थान के पत्थर तो हर एक सड़क के सिरे पर फेंक दिये गए हैं। सियोन के उत्तम पुत्र जो कुंदन के तुल्य थे, वे कुमहार के बनाए हुए मिट्टी के घड़ों के समान कैसे तुच्छ गिने गए हैं। गीदरिन भी अपने बच्चों को थन से लगा कर पिलाती है, परंतु मेरे लोगों की बेटी वन के शुतुर मुर्गों के तुल्य निर्दई हो गई है। परंतु अब उनका रूप अंधकार से भी अधिक काला है, वे सड़कों में पहचाने नहीं जाते, उनका चमणा हड़ियों में सड़ गया, और लकडी के समान सूख गया है। जगत का कोई निवासी इसकी कभी प्रतीती ना कर सकता था, कि द्रोही और शत्रू यरूशलेम के फाटकों के भीतर घुसने पाएंगे। यह उसके भविश्यद वक्ताओं के पापों और उसके याजकों के अधर्म के कामों के कारण हुआ है, क्योंकि वे उसके बीच धर्मियों की हत्या करते आए हैं। वे अब सडकों में अंधे सरीखे मारे मारे फिरते हैं, और मानो लहू के छीटों से यहां तक अशुद्ध हैं कि कोई उनके वस्त्र नहीं चूँ सकता। लोग उनको पुकार कर कहते हैं, अरे अशुद्ध लोगो, हट जाओ, हट जाओ, हमको मच्छुओ, जब वे भाग कर मारे मारे फिर ने लगे, तब अन्यजाती लोगों ने कहा, भविश्य में वे यहां टिकने नहीं पाएंगे। हमारा अंत निकट आया, हमारी आयूपूरी हुई, क्योंकि हमारा अंत आ गया था। पुत्री, तेरे अधर्म का दंद समाप्थ हुआ, वह फिर तुझे बधुआई में न ले जाएगा, परंतु हे अधोम की पुत्री, तेरे अधर्म का दंद वह तुझे देगा, वह तेरे पापों को प्रगट कर देगा। विला पगीत पांच, एक से बाइस तक, हे यहोवा, स्मरन करकी हम पर क्या क्या बीता है, हमारी ओर द्रिश्टी करके हमारी नामधराय को देख। हमारा भाग परदेशियों का हो गया और हमारे घर परायों के हो गए हैं, हम अनात और पिताहीन हो गए, हमारी माताएं विधवसी हो गई हैं, हम मोल लेकर पानी पीते हैं, हमको लकड़ी भी दाम से मिलती हैं, खदेरने वाले हमारी गर्दन पर तूट पड़े हैं, हम ठक हमें विश्राम नहीं मिलता हम स्वयम मिस्र के अधीन हो गए और अश्यूर के भी ताकी पेट भर सकें हमारे पुर्खाओं ने पाप किया और मर्मिटे हैं परन्तु उनके अधर्म के कामों का भार हमको उठाना पड़ा है हमारे उपर दास अधिकार रखते हैं उनके हाथ से क नहीं छुडाता जंगल में की तलवार के कारण हम अपने प्रांट जोखिम में डाल कर भोजन बस तुले आते हैं भूख की जुलसाने वाली आग के कारण हमारा चमडा तंदूर के समान काला हो गया है सियोन में स्त्रियां और यहूदा के नगरों में कुमारियां भरष्ट की गई हैं हाकिम हाथ के बल तांगे गए हैं और पुरनियों का कुछ भी आदर नहीं किया गया जवानों को चक्की चलानी पड़ती है और बाल बच्चे लकडी का बोज उठाते हुए लखडाते हैं अब फातक पर पुरनिये नहीं बैठते न जवानों का गीत सुनाई परवत उजार पड़ा है उसमें सियार भूमते हैं परन्तु हे यहोवा तू तो सदा तक विराजमान रहेगा तेरा राज्य पीडी पीडी बना रहेगा तू ने क्यों हमको सदा के लिए भुला दिया है और क्यों बहुत काल के लिए हमें छोड़ दिया है हे यहोवा हमको अपनी और फिर तब हम फिर सुधर जाएंगे। प्राचीन काल के समान हमारे दिन बदल कर ज्योंके त्यों कर दे। क्या तू ने हमें बिलकुल त्याग दिया है। क्या तू हम से अत्यंत क्रोधित है।